ओम नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छायामार्तंग संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे यूट्यूब या फेसबुक चैनल Astro aaj में। और मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं शनि की राशि के अनुसार साल 2021 सभी राशियों के लिए कैसा रहने वाला है। जैसा कि आप जानते हैं कि 24 जनवरी 2020 में शनि देव जो जो थे उन्होंने राशि को परिवर्तन किया, यानी मकर राशि में उनका परिवर्तन हुआ। और यह जो परिवर्तन है उत्तराषाढ़ नक्षत्र यानी सूर्य के नक्षत्र में हुआ, जिस कारण से धनु, मकर, कुंभ जो राशियां हैं उन पे लगी साढ़े साती और मिथुन और तुला पे 2020 से शुरू हो गई ढैया। अब शनि का साल 2020 में अगर देखा जाए तो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र यानी सूर्य यानी अपने शत्रु यानी अपने पिता के नक्षत्र, क्योंकि सूर्य शनिदेव के पिता हैं और दोनों में आपस में बनती नहीं है। सूर्य ने अपना साम्राज्य शनि को नहीं दिया, शनि ने अंधेरे वाला साम्राज्य चुना। जहां तक सूर्य का प्रकाश जाता है वहां तक उन्होंने उसको लेने से मना कर दिया और शनि ने अंधेरे वाला साम्राज्य चुना। इसलिए पिता और पुत्र की बिल्कुल बनती नहीं है। इसलिए उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के अंदर जब भी शनि होते हैं तो हमेशा शास्त्रों के अनुसार कष्ट रहता है, यानी सूर्य के नक्षत्र में जब भी शनि का प्रवेश होता है तो राशियों को कष्ट मिलता है। जैसा कि आप जानते हैं कि 24 जनवरी 2020 में शनि का राशि परिवर्तन हुआ, शनिदेव मकर राशि में गए और 12 राशियों पे कुछ ना कुछ उसका अच्छा रिजल्ट मिलना चाहिए। लेकिन शनि जो है वो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र यानी सूर्य के नक्षत्र में थे, इसलिए कहीं ना कहीं उनका जो अपेक्षा के अनुसार जो रिजल्ट अच्छा मिलना चाहिए वो अच्छा रिजल्ट 12 की 12 राशियों को नहीं मिला। अपेक्षाकृत रिजल्ट जो है कमतर रहा, संघर्षशाली 2020 रहा, ऐसी स्थितियां बनी। अब क्या है कि साल 2021 में 22 जनवरी 2021 में शनि देव श्रवण नक्षत्र यानी चंद्रमा के नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र को को टाटा बाय बाय कह के अब जो है 22 जनवरी 2021 को श्रवण नक्षत्र में पूरा वर्ष रहने वाले हैं। और शास्त्रों के अनुसार भृगु संहिता, पाराशर संहिता के अनुसार श्रवण नक्षत्र के अंदर कोई ग्रह आता है तो उसकी क्रूरता खत्म हो जाती है, ये शास्त्र मानते हैं। श्रवण नक्षत्र को बड़ा शुभ नक्षत्र माना जाता है। अधिकतर मुहूर्तों में श्रवण नक्षत्र को बड़ा शुभ की संज्ञा दी गई है। तो इसका जो है जैसे ही 22 जनवरी को शनि देव आप श्रवण नक्षत्र के अंदर आएंगे तो अपनी क्रूरता को त्यागेंगे, जिस कारण से जो 12 राशियों हैं उन पे असर पड़ेगा। और 12 राशियों पे क्या असर पड़ने वाला है साल 2021 में श्रवण नक्षत्र में शनि जो विराजमान हो रहे हैं उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, इसको जानते हैं। यदि मित्रों आपको ये तो हम वीडियो बना रहे हैं राशि के अनुसार आपको बता रहे हैं, यदि आपको अपनी कुंडली के बारे में डिटेल में जानना है या आप किसी परेशानी से परेशान हैं और उपाय लेना चाहते हैं तो आप जो है अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना टाइम ऑफ बर्थ और अपना प्रश्न हमें व्हाट्सअप कर दें और व्हाट्सअप के माध्यम से आपको उपाय दिया जाएगा। याद रखिएगा, आपको अगर डिटेल में जानकारी चाहिए, आपको हमारे द्वारा उपाय चाहिए तो seven two one zero one two four two eight nine number है। निसंकोच आप देश विदेश कहीं भी रहते हो, निसंकोच आप इसमें व्हाट्सएप करके अपना समाधान पा सकते हैं। और मित्रों ये पेशकश अगर आपको मेरी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, चाहे फेसबुक में देख रहे हैं चाहे यूट्यूब में देख रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर करें मित्रों। चलिए वृषभ राशि की बात कर लेते हैं। तो साल 2020, क्योंकि क्या है कि 24 जनवरी 2020 में शनि ने राशि परिवर्तन किया था और शनि मकर राशि में आए थे, जिस कारण से जो वृषभ राशि वालों को देखा जाए तो कहीं ना कहीं साल 2020 में कुछ मिला जुला फल मिला था, जहां पर पारिवारिक सुख में वृषभ राशि की साल 2020 में वृद्धि हुई, यानी पारिवारिक सुख भर, भरपूर तरीके से मिला और नया काम, नई प्रॉपर्टी, नया वाहन आपको मिला वृषभ राशि वालों को। बात करें शिक्षा, शिक्षा में रुकावटें रही, नई नौकरी जो मिली या नया काम जो मिला वो बीच में रुक गया, विदेश यात्रा आपकी रुक गई। कुल मिला के मिला जुला सा रहा, पारिवारिक सुख तो मिला 2020 में, नया काम भी मिला, नई प्रॉपर्टी भी मिली, नया वाहन भी मिला, ठीक है जी, नई नौकरी भी मिली, लेकिन क्या हुआ वो बीच में रुक गई क्योंकि शनि जो है उत्तराषाढ़ अपने शत्रु यानी सूर्य, उनके पिता सूर्य हैं और वो उनके अति शत्रु हैं, तो उनकी नक्षत्र में बैठा था, जिस कारण से आपको पूर्ण फल नहीं मिला, यानी पूरा तनाव भरा माहौल रहा, पारिवारिक सुख जरूर मिला। अब बात कर लेते हैं साल 2021 में श्रवण नक्षत्र के अंदर शनि आ रहे हैं और श्रवण नक्षत्र शास्त्रों के अंदर भृगु संहिता और पराशर संहिता में बड़े शुभ की संज्ञा दी है। 22 जनवरी को ऐसा आगमन हो रहा है जिससे कि वृषभ राशि वालों की साल 2021 में आर्थिक स्थिति बहुत बढ़िया होने वाली है, आय में वृद्धि होने वाली है, विदेश यात्राओं के योग नजर आ रहे हैं, भाई बहन से अंडरस्टैंडिंग काफ़ी अच्छी रहने वाली है, भूमि और वाहन का निर्माण दोबारा से होने वाला है। चलिए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। सबसे पहला वृषभ राशि के स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो साल 2021 में शनि के श्रवण नक्षत्र में जाने से स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। लाइफस्टाइल में वृषभ राशि वाले कई बदलाव करने वाले हैं। कई बदलाव का मतलब आप खाने पीने की रूटीन में चेंज करने वाले हैं, अपनी बुरी आदतों में कंट्रोल करने वाले हैं, साथ ही साथ अपने लुक को बदलने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं आपका लाइफस्टाइल में चेंज 2021 में हो रहा है। संगीत और और कला का आप में शौक जागृत होगा साल 2021 में। इसी प्रकार से धन के बारे में बात करें तो वृषभ राशि वालों को शनि राशि, शनि नक्षत्र परिवर्तन से कहीं ना कहीं दो जगह से आपको धन में वृद्धि हो रही है। साल 2021 बड़ा धनदायक वृषभ राशि वालों के लिए रहने वाला है। तो और दो ऐसे महीने जिसमें आपको खर्चा बहुत ज़्यादा होगा। दस महीने अच्छे हैं, दो महीने आपके लिए खराब हैं। पहला महीना है जनवरी 2021, इसमें खर्चा और वाद विवाद आपका रहेगा, यानी साल लगता ही आपको ऐसा लगेगा ये साल खराब है, लेकिन खराब नहीं है, ये साल बहुत अच्छा है। और दूसरा महीना है अक्टूबर 2021, इसमें खर्चा होगा, वाहन पे खर्चा, सरकारी खर्च होगा, नोटिस का होगा या कोई ना कोई पेनल्टी पे आपका खर्चा होगा। तो दो महीने आपके हैं जनवरी और अक्टूबर खर्चादायक। बाकी पूरे साल वृषभ राशि का धन का फ्लो काफ़ी बेहतर नजर आ रहा है। परिवार भाव की बात करें तो परिवार भाव का सुख जो है सामान्य सुख रहेगा और माता पिता का भी सुख आपको साल 2021 में सामान्य फलदायक मिलेगा, कोई नया इवेंट नजर नहीं आ रहा। इसी प्रकार से संतान की बात करें तो संतान के संतान का भी सुख साल 2021 में सामान्य फलदायक ही रहेगा। अब बात कर लेते हैं नौकरी के बारे में। तो नौकरी में शनि के नक्षत्र परिवर्तन से वृषभ राशि वाले जातक और जातिका जो नौकरी में करते हैं, जो नौकरी के लिए ललायत हैं, जो नौकरी का सरकारी जॉब का जिन्होंने इंटरव्यू दे रखा है, परीक्षा पास करने के लिए ललायत हैं, तो उनको तो साल 2021 में खुशखबरी मिलने वाली है। पहला नौकरी से संबंधित कोई खुशखबरी आपको 2021 में मिलेगी और पद वृद्धि के योग भी आपके बहुत ज़बरदस्त बन रहे हैं और फरवरी से लेकर अक्टूबर तक आपके पद वृद्धि के बहुत तगड़े वाले योग बन रहे हैं, तो नौकरी के लिए बहुत अच्छा है। इसी प्रकार से दाम्पत्य जीवन के लिए देखा जाए तो दाम्पत्य जीवन के लिए थोड़ा सा ये साल कष्टप्रद रहेगा। यहाँ पर आपको अंडरस्टैंडिंग यानी आपसी समझ करके झगड़े को, और जो भी आपका अनबन है उसको निपटाना पड़ेगा, क्योंकि वाद विवाद ज़्यादा बढ़ सकते हैं पति पत्नी और प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच में। और पार्टनर, जो आपका पार्टनर है उनको हेल्थ के इशू रहेंगे। जनवरी, मार्च और जुलाई पार्टनर की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा आ, महीना नहीं है। इसमें हेल्थ की इशू, छोटी मोटी सर्जरी के योग नज़र आ रहे हैं आपके पार्टनर के। इसी प्रकार से वृषभ राशि वाले व्यापारियों की अगर बात करें तो व्यापारियों का कहीं ना कहीं स्थान परिवर्तन का साल 2021 में योग बन रहा है। या तो आप जिस फैक्ट्री, जिस शोरूम में वहाँ जगह चेंज करेंगे या आप उस प्लेस को ही चेंज कर देंगे, ऐसा योग नज़र आ रहा है। और काम आपका अच्छा चलेगा, आपका काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाने वाला है साल 2021 में शनि के नक्षत्र परिवर्तन के कारण। तो मित्रों ये था वृषभ राशि का वार्षिक राशिफल। इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी मित्रों।